हेलो class 4, आज हम लोग करेंगे Unit 4 का लेसन Alice in Wonderland. तो चलिए हम शुरू करते हैं। One day Alice was lying under a tree listening to her sister reading a story. एक बार एलिस एक ट्री के नीचे बैठी हुई थी और अपनी बहन को स्टोरी पढ़ते हुए सुन रही थी, यानी कि उसकी बहन स्टोरी पढ़ रही थी और एलिस अपनी बहन के पास बैठी वो स्टोरी सुन रही थी। Suddenly she saw a white rabbit scamper by. अचानक मैंने उसने एक वाइट रैबिट को आसपास उछलते कूदते देखा। He had pink eyes and was wearing a blue coat. उसकी आंखें पिंक कलर की थी और उसने ब्लू कोट पहने हुए था। He took out a big watch from his waistcoat pocket and as he hurried away he said, Oh dear, I will be too late. Waist coat इस तरह का कोट होता है जो कि हमारे वेस्ट यानी कि कमर तक आता है। तो उस रैबिट ने अपने वेस्ट कोट की पॉकेट से एक बड़ा सा वॉच निकाला और जल्दी जल्दी जाते हुए कह रहा था, ओ डियर, मैं बहुत ज़्यादा लेट हो जाऊंगा। She thought there was something very different about this rabbit. Alice ने सोचा कि इस खरगोश के बारे में कुछ तो बहुत ही अलग है। It could talk. क्यों खरगोश बात कर पा रहा है। It wore a red waistcoat. और उसने एक रेड वेस्ट कोट भी पहनी हुई है, यानी कि रैबिट ने कपड़े पहने हुए हैं। And it carried a watch. और उसके पास एक वॉच भी है। एलिस वंडर्ड. एलिस ने सोचा, अ टॉकिंग रैबिट, कि एक बात करने वाला खरगोश। A rabbit who wears a waistcoat, ऐसा रैबिट जो कि वेस्ट कोट पहनता है। Alice was burning with curiosity and she followed the white rabbit. अब एलिस को बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी यानी कि उत्सुकता हो रही थी कि देखे तो ये है क्या, ये मतलब ये किस तरह का रैबिट है, और वह रैबिट का पीछा करने लगी। The rabbit started running. और खरगोश ने भागना शुरू कर दिया। And Alice followed the rabbit. और एलिस उसके पीछे पीछे चलती गई। The rabbit suddenly popped down a large rabbit hole. और वो रैबिट अचानक में एक तो लार्ज रैबिट होल जो कि खरगोश लोग खुद बनाते हैं अपने रहने के लिए, उसके अंदर वो रैबिट जंप कर गया। Alice jumped into the rabbit hole too. और एलिस भी उस रैबिट होल के अंदर रैबिट के पीछे पीछे जंप कर गई। The rabbit went down and down and down and down into the rabbit hole. और वो जो रैबिट था जंप करने के बाद उस गड्ढे के अंदर नीचे की तरफ जाता ही गया और नीचे और नीचे। एलिस सेड अलाउड. एलिस ने जोर से कहा, वेयर एम आई, कि मैं कहाँ हूँ। How many miles down have I fallen, कि मैं कितनी दूर तक नीचे या कितने माइल्स तक नीचे गिर चुकी हूँ।
I must be getting somewhere near the centre of the earth, कि मैं ज़रूर मतलब अर्थ के बीचों बीच कहीं पहुंच रही हूँ, यानी कि मैं इतनी नीचे गिरती जा रही हूँ। शी वंडर्ड, उसने सोचा, will I slip through the earth to the other side, कि क्या मैं इस तरफ से कूद के अर्थ के धरती के उस तरफ निकल जाऊंगी, यानी कि मैं इतना नीचे गिर रही थी। थम्प, एलिस के गिरने की आवाज़। Alice landed on a pile of dry leaves. Pile यानी कि ढेर, और थम्प करके एलिस गिरी और ड्राई लीव्स यानी कि सूखे पत्तों के ढेर पे जा गिरी। She looked around quickly, वे फटाफट अपने आसपास देखे। And suddenly saw the white rabbit again, और अचानक में उसने सफ़ेद खरगोश को वापस देखा। इट डिसअपियर्ड सेइंग, और वो खरगोश कुछ कहते हुए गायब हो गया। और वो क्या चीज़ कह रहा था? डिसअपियर्ड यानी कि गायब हो जाना। ओ my ears and whiskers, कि अरे मेरे कान और विस्कर्स। विस्कर्स क्या होते हैं? वो जो जानवरों के मुंह पे इस तरह के नोज़ के ठीक नीचे जो बाल होते हैं उनको हम कहते हैं whiskers. How late it's getting, कि कितना देर, कितनी देरी हो रही है। Alice stood up and saw a small door about 15 inches high. और एलिस खड़ी हो गई और उसने एक छोटा सा डोर देखा जिसकी हाइट सिर्फ 15 इंचेस थी। It was too small for her to go through, और वो डोर बहुत ही छोटा था और एलिस उसके बीच से नहीं जा सकती थी। She saw a glass table with a golden key on it. उसने एक कांच का बना हुआ टेबल देखा और उस कांच के बने हुए टेबल पर एक ठो चाबी थी जो कि गोल्ड, सोने का था। She tried the golden key in the lock. उसने वह गोल्डन की लॉक में डाला। And to her delight it fitted. और उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा या वो बहुत खुश हुई जब वो की उस लॉक के अंदर फिट हो गया, यानी कि वो खोल पाएगा अब उस लॉक को। Alice opened the door and looked into the loveliest garden she had ever seen. और जब वो लॉक खुल गया तो एलिस ने डोर को खोला और एक तो बहुत ही लवली, सबसे लवली गार्डन उसे देखने को मिला जैसा कि उसने पहले कभी भी नहीं देखा था। How she longed to be amongst those beds of bright flowers and those cool fountains. तो लॉन्ग मतलब कि उसका बहुत इच्छा कर रहा था कि वो जो वाइट फ्लावर्स थे, बहुत ही सुंदर वाइट फ्लावर्स थे, उसके बेड पे चली जाए। यानी कि बहुत सारे जब वाइट फ्लावर्स एक जगह पे उगते हैं, कोई भी फ्लावर, उसे हम लोग कहते हैं बेड। तो उसका बहुत मन कर रहा था कि वो उन फूलों के बीच में चली जाए और वहाँ पे कूल फाउंटेन्स भी लगे हुए थे। कूल फाउंटेन्स यानी कि जो गार्डन में झरना होता है पानी का फुहारा, तो वो भी था और उसका मन कर रहा था कि वह वहाँ पर चली जाए। But she could not even get a head through the doorway. पर वो उस गार्डन में पहुंचती कैसे, क्योंकि वो तो अपना सिर भी उस दरवाजे से निकाल नहीं पा रही थी, तो वो खुद पूरी की पूरी कैसे जाती। Oh how I wish I could become smaller. अब एलिस विश कर रही कि काश वो छोटी हो जाती ताकि वो डोर से निकल के उस गार्डन में चली जाती, क्योंकि वो गार्डन बहुत ज़्यादा लवली था। शी एक्सक्लेम्ड लाउडली, उसने ये बात जोर से कही। Adapted from Alice in Wonderland by Lewis Carroll. So kids, ये स्टोरी बहुत ही अच्छी और बहुत ही प्यारी है। ये एलिस नाम की एक छोटी सी बच्ची के बारे में है। वो ट्री के नीचे बैठ के अपनी बहन की, जो उसकी बहन कहानी पढ़ रही है उसको सुन रही होती है। अचानक में उसको एक खरगोश कूदता फांदता उसे उधर आता दिखाई देता है और वो खरगोश बहुत ही अलग था। क्यों? क्योंकि उसने ब्लू कोट पहना हुआ था और उसके पास एक बहुत सी बड़ी वॉच थी और वो बोल सकता था। और उस खरगोश को लेट हो रहा था, ये बोलते बोलते वो फटाफट आगे बढ़ गया। अब एलिस उस खरगोश के बारे में जानना चाहती थी क्योंकि उसे लगा ये खरगोश तो कुछ ज़्यादा ही अलग है, क्योंकि देखो उसने ये कपड़े भी पहन रखे हैं, उसके पास एक वॉच है, प्लस वो बोल पा रहा था। ऐसा तो कोई जानवर नहीं करता। तो ये एलिस थी ना, उसके अंदर एक बहुत बड़ी क्यूरियोसिटी भर गई कि मैं देखूंगी कि ये खरगोश है क्या चीज़। फिर वो खरगोश आगे आगे जोर जोर भागने लगता है और एलिस उसके पीछे पीछे भागने लगती है। अचानक में रैबिट होल आता है। रैबिट होल वो गड्ढे होते हैं जो रैबिट खुद बनाते हैं। तो वो रैबिट उसके अंदर कूद जाता है और एलिस उसके पीछे पीछे कूद जाती है। और ऐसा लगता है कि एलिस तो नीचे पे नीचे पे नीचे जा ही जा रही है। एलिस को लगता है कि क्या ये होल कभी ख़त्म होगा कि पता नहीं मैं कितनी नीचे गिरती जा रही हूँ, कि कहीं ऐसा ही तो नहीं है कि मैं अर्थ के दूसरे किनारे पे सीधा निकलूँ। इतने में वो थंप करके एक ड्राई लीव, सूखे हुए पत्तों के ढेर पे जाके गिरती है। वह आसपास देखती है और फिर से रैबिट को देखती है और उसके बाद उसको वो खड़ी होती है और उसको एक छोटा सा डोर दिखाई देता है जो कि सिर्फ फिफ्टीन इंचेस स्मॉल होता है और एलिस के लिए पॉसिबल नहीं होता उस छोटे से डोर के अंदर जाना। अचानक में उसको एक ग्लास का टेबल दिखाई देता है जिसके ऊपर सोने की चाबी पड़ी होती है।
और वो एलिस वो चाबी उठाकर उस डोर के लॉक में डालती है और वो लॉक खुल जाता है और एलिस फिर वो दरवाज़ा इस तरीके से उस रूम का खोलती है और दरवाजे के अंदर से देखती है कि बहुत ही सुंदर इस तरह का गार्डन बना हुआ है जिसको, जिसमें बहुत सारे फ्लावर्स हैं। इसे हम लोग फ्लावर बेड्स भी कहते हैं। और ठीक गार्डन के बीचों बीच एक बहुत सुंदर, एक नहीं मीन्स बहुत सारे इस तरह के फाउंटेन्स भी हैं। एलिस का दिल करता है कि वह इस गार्डन में जाए और ज़रूर जाए, लेकिन वो कैसे जाती? इस छोटे से डोर से तो उसका सिर भी नहीं निकल पा रहा था, वो पूरी की पूरी कैसे जाती? फिर एलिस ज़ोर से एक्सक्लेम करती है, बोलती है कि काश मैं इस, इस दरवाजे से जा पाती, काश मैं थोड़ी छोटी हो पाती। और इस तरह से फिर ये चैप्टर आपका यहाँ पे एंड होता है। This has been adopted from, adapted from Alice, मतलब एक बुक है Alice in Wonderland जिसको लुइस कैरल ने लिखा है और ये जो स्टोरी है उस बुक में से ली गई है। बाकी के सारे लेसन्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा and please also click the thanks button. ये हम लोगों को बहुत हौसला देगा to make more quality videos like this. Thank you very much everyone.